नमस्कार दोस्तों, मैं आपका भूपेंद्र नारायण सिंह INC TV पर स्वागत करने के साथ साथ मोदी जी को खास तौर पर थैंक यू बोलना चाहता हूं। आप सबसे भी दरख्वास्त है कि आप जहां कहीं भी हों, जिस किसी मुद्रा में हों, काम कर रहे हों तो काम छोड़कर, चाय नाश्ता कर रहे हों तो वो भी छोड़कर, कुछ नहीं कर रहे हैं केवल सांस ले रहे हैं तो सांस लेना छोड़कर सबसे पहले थैंक यू मोदी जी को बोल दीजिए। धन्यवाद मोदी जी बोलिएगा तो भी चलेगा, नहीं बोलिएगा तो फिर आपको तगड़ा नुकसान उठाना पड़ जाएगा। महंगाई के इस दौर में जेब पर तगड़ी चोट पड़ जाएगी और बाद में हालत ये हो जाएगी कि पैसे भी जाएंगे और मोदी जी को जबरन थैंक यू भी बोलना पड़ेगा। आप सोच रहे होंगे कि माजरा क्या है और क्यों मैं आखिर आपसे जबरन थैंक यू मोदी जी बुलवा रहा हूं। तो जनाब, माजरा समझने के लिए इस पोस्टर पर अपनी नजरें इनायत कीजिए। धन्यवाद मोदी जी, सबको वैक्सीन, मुफ्त वैक्सीन। मोदी जी के साथ तस्वीर में शिवराज मामा मुस्कुरा रहे हैं। असल जिंदगी में मोदी जी के नाम पर उनके चेहरे की क्या रंगत होती है वो एक अलग मुद्दा है, लेकिन इस पोस्टर में वो हंसते खिलखिलाते नजर आ रहे हैं और उन्होंने ये पोस्टर खास तौर पर मोदी जी को थैंक यू बोलने के लिए छपवाया। मध्य प्रदेश के शिवराज मामा की तरह uttar pradesh के योगी जी ने भी मोदी जी को थैंक यू बोलने के लिए पोस्टर छपवाया और वो भी अंग्रेजी में, vaccine for all, free for all, थैंक यू PM modi. BJP शासित राज्यों के दूसरे मुख्यमंत्रियों की भी यही कहानी है। किसी ने धन्यवाद मोदी जी तो किसी ने थैंक यू मोदी जी वाले पोस्टर से राज्य के हर गली कूचे चौक चौराहों को पाट दिया और इसका खर्चा केवल और केवल अट्ठारह करोड़ तीन लाख उनासी हजार दो सौ बावन रुपए। और ये खर्चा आया कहां से? आपकी जेब से, आपके टैक्स के पैसे से, आपने जो जीएसटी भरा उससे, आप जो महंगी गैस सिलेंडर और पेट्रोल डीजल खरीद रहे हैं उससे। इसलिए तो मैं खबर की शुरुआत में आपसे दरख्वास्त कर रहा था कि आप जल्दी से जल्दी मोदी जी को थैंक यू बोल दीजिए। शायद आपके थैंक यू मोदी जी सुनकर मोदी जी का मन भर जाए और देश में पब्लिक के पैसे से थैंक यू मोदी जी, धन्यवाद मोदी जी वाले पोस्टर छपने बंद हो जाए। पब्लिक के पैसे से मोदी जी के चेहरे चमकाने के इस खेल का खुलासा किया है बीबीसी ने। बीबीसी ने एक आरटीआई के जरिए जब थैंक यू मोदी जी वाले पोस्टर की पूरी जानकारी हासिल की तो उसे पता चला कि bjp शासित राज्यों में राज्य सरकारें केवल मोदी जी को थैंक यू बोलने के लिए 18 करोड़ से ज्यादा का खर्च कर चुकी हैं। आरटीआई से मिली जानकारी के अनुसार थैंक यू मोदी वाले पोस्टर पर गुजरात सरकार ने दो करोड़ दस लाख छब्बीस हजार चार सौ दस रुपए, उत्तराखंड सरकार ने दो करोड़ बयालीस लाख चौरासी हजार एक सौ अट्ठानवे रुपए, हरियाणा सरकार ने एक करोड़ सैंतीस लाख तिरासी हजार चार सौ नब्बे रुपए और कर्नाटक सरकार ने दो करोड़ उन्नीस लाख रुपए खर्च किए हैं। पब्लिक के पैसे की ये बर्बादी क्यों की गई, इस सवाल का जवाब किसी के पास नहीं है। बीबीसी ने इस बाबत राज्य सरकारों के साथ साथ bjp के शीर्ष नेतृत्व से सवाल किया लेकिन कोई जवाब देने सामने नहीं आया। खास बात यह है, यही bjp सेवा ही विचार नहीं खोखले प्रचार वाले पोस्टर भी छपवा रही है। समझ में नहीं आ रहा है कि bjp के इस अंदाज पर क्या कहूं। आपको कुछ समझ में आ रहा हो bjp के इस अंदाजे बयां के लिए तो कोई सटीक शब्द सोच रहा हो तो आप बताइएगा जरूर। नमस्कार।